pigmentation से हम लोग सब परिशान रहते हैं बहुत हद तक हम बहुत सारे उपाई करते हैं बहुत सारे उपाई आपने किये हुए होंगे पहले भी and creams भी बहुत सारे आपने लगाए होंगे यह एक छोटा सा नुसका आप ट्राइ कर लो आज guarantee देती हूँ इसकी results से आपको बहुत ही पसंद आई है and बहुत easy है बहुत आराम से बन जाता है चीजे बहुत कम लगती हैं आपके घर की चीजों से बना है and the results बहुत अच्छे तो सबसे पहले आपको चाहिए गाई की दूद का बनावा घी आप बजार से भी ले सकते हो या फिर घर में भी जो दूद आती है गाई की उससे भी बना सकते हो तो यहाँ पर मैंने एक चमच गाई की घी ली है and यह जो गाई का बनावा घी होता है इसके अंदर बहुत सारे प्रचूर मातरा में vitamins होते है vitamin A, vitamin E and यह skin को बहुत hydrate करता है skin को clear करता fine lines अगर आपको है उसको भी दूर करता तो इसके अंगिनत फायदे है इसके बाद हमारा जो last and second ingredient है वो है honey यहाँ पे हम एक चमच से थोड़ा कम honey डाल रहे है and इन दोनों को अच्छे से आपको mix कर लेना है and हमारा face cream जो है ready हो जाएगा यह दोनों बहुत ही जबरदस्त combination है guys जो घी होता है न काय के दूद का बनावा उसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में anti-aging properties होती है हमारे skin में जितने scars हो जाते कटने चटने की दाग हो जाते उनको भी बहुत हद तक वो भरता हेल करता है बहुत अच्छा जबरदस्त यह नुसका है इसको ट्राई करना तो must है आप इसको ज़रूर ट्राई कीज़ेगा क्योंकि यह मेरा approved है बहुत लोगों ने इसे test किया है and results बहुत अच्छे आते हैं बहुत easily बन जाता है आपको बस इस अच्छे से mix कर लेना अब मैं तो कहूँगी आप एक बार में दो दिन का बनाओ या फिर डीली बनाओ थोड़ा-थोड़ा अमांट में बना लो and इसको आप पूरे फेस में लगाओ अगर पूरे फेस में नहीं लगाना चाहते हो तो बस pigmentation वाले spots पे लगा लो तो इस तरह से मैं आपको हैंड पे लगा कर दिखा रही हूँ similar आप अपने फेस पे भी लगाएगा बहुत अच्छा सर दिखाता है and आपको circular movement पे आपको लगाना है बहुत easy and बहुत quick सा यह home remedy है इसको लगाने के लिए आपको बहुत tension लेनी की ज़रूत नहीं है आप इसको daily रात को सोने से पहरे लगा लेजाए और सुबह इसको wash कीजिए wash करने के बाद भी आप मैं आपको बताऊंगी जो कि घी है बहुत easily नहीं निकलेगा तो अपको हलके गुन गुने पानी से इसको निकालना होगा तो अगर मेरी यह home remedy आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करके सहीगा